हमारा day 26 13 days trading challenge का डे 26। देखो फ्रेंड, हम बात करने वाले हैं कि हमारा जो 13 डेज Trading चैलेंज है, सबसे पहले हमें ऑलमोस्ट यहाँ पे 26 डेज कंप्लीट हो चुके हैं एंड इसके ऊपर हम बात करेंगे कि हमने कितना प्रॉफिट निकाला। लेकिन मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि ये 13 डेज Trading चैलेंज क्या है। देखो, जैसे हमको एक्सपेरिमेंट करते हैं उसको हम एक बार करके हम उसको नहीं छोड़ते, हम बार बार करते हैं। क्या वो अगर हम उसको एक बार कर रहे हैं, दो बार कर रहे हैं, उसकी कितनी एक्यूरेसी निकलती है। दस बार करेंगे उसमें बहुत सी मिस्टेक्स हम करते हैं कि क्या कहाँ कहाँ पे हमें उसको सही करना है। तो इस इसी तरह हमने रखा है कि थर्टीन डेज Trading चैलेंज का जो हमारा ये एम है कि हम थर्टीन डेज तक हमने Trading के सारे रूल फॉलो करके ट्रेड करना है, चाहे वो स्टॉप लॉस हो, टारगेट पॉइंट हो, ओवर Trading हो, अपना एनालिसिस हो। जो मैंने आपको वीडियो फर्स्ट में बोला कि आपको कौन कौन सी चीज़ें फॉलो करनी है इन थर्टीन डेज Trading चैलेंज के अंदर। And at the end of month हम एक मंथ तक पूरा डेली मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कितना प्रॉफिट निकाल रहा हूँ मैं। डेली आपको मैं एनालिसिस दे रहा हूँ अपने चैनल पर कि कहाँ पे आपको बाई करना है, सेल करना है। साथ में जो वीआईपी ग्रुप में है उनको तो प्रॉपर सिग्नल मिल रहे हैं। बस आपको अपना लॉट साइज, आपका जो ओवर Trading है, ट्रेड को होल्ड करना है, जो आपको मैंने पहले ही बोला है वीडियो फर्स्ट के अंदर, अगर आपको मुझसे फॉलो करनी है। At the end of month हम ये देखेंगे कि क्या अगर हम Trading के सारे रूल फॉलो करके प्रॉपर Trading करते हैं तो क्या Trading से हमें बेनिफिट मिलता है। मीन्स कि जो एक बंदा जॉब करता है, अगर वो बंदा एक नॉर्मल बंदा एक Trading करता है तो क्या वो कितने पैसे अर्न कर सकता है एक नॉर्मल अमाउंट के ऊपर। किसके पास हंड्रेड डॉलर का, हम सिर्फ हंड्रेड डॉलर मानकर चल रहे हैं, हंड्रेड डॉलर मानकर चलो आप सिर्फ दस हज़ार, अगर आप एक दस हज़ार अमाउंट के ऊपर Trading करते हो एक मंथ तो आप कितना प्रॉफिट निकाल पाते हो। तो हम यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं कि कितना पिप का प्रॉफिट हम डेली कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखो, मैंने यहाँ पे आज सेल दिया था लिमिट 2037 के पास एंड 2036 जहाँ पर भी आपने लिया होगा 36 एंड 37। तो फर्स्ट टारगेट हमारा यहाँ पे 32। चलो आप दिखाते हैं हम Trading view के ऊपर। देखो हमारा टारगेट 32 पहले यहाँ पे हिट हुआ, हमने यहाँ पे 37 पे हमने किया था, 32 हिट हुआ। सेकंड टारगेट था हमारा यहाँ पे 28 एंड देखो यहाँ पे 28 था, ये भी हिट हुआ। आप यहाँ पे आप आओगे तो ये हमारा 28 रहा, हिट हो गया, ठीक है। उसके बाद ये ऑलमोस्ट यहाँ पे मार्केट स्लो चल रही थी एंड then फिर आप देखोगे यहाँ पे मैंने इस वाले ग्रुप में डाला डाला था यहाँ पे, क्योंकि न्यूज़ आने वाली थी। मैंने बोल दिया था सबको कि देखो भाई यहाँ पे बहुत सारी न्यूज़ है, बी केयरफुल। एंड क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे कल जो है ये बहुत सारी न्यूज़ शाम को सात बजे थी, लेकिन उससे पहले हमारे यहाँ पे दो टारगेट ऑलरेडी हिट हो चुके थे। तो हम अब देखेंगे कि कितने पिप्स वो हमारे हो रहे हैं, ठीक है। ये रहा हमारा वीआईपी ग्रुप। अब आप 28 से कैलकुलेट करो एंड 37, तो that means हमारा 90 पिप का प्रॉफिट कल के डेट में हमने यहाँ पे किया। अब 90 पिप्स हम मानकर चल रहे हैं कि एक सेफ लॉट साइज जो मैं बता रहा हूँ आपको, एक सेफ Trading हंड्रेड डॉलर अमाउंट के ऊपर आपका चाहे फिर दस हज़ार को उस हिसाब से वो आप कैलकुलेट करवाएगा। अगर आपका हज़ार का है, दस हज़ार का है, हम एक हंड्रेड हंड्रेड डॉलर की बात कर रहे हैं, हंड्रेड डॉलर अकाउंट की, तो आपका नाइन डॉलर का प्रॉफिट होगा हुआ होगा कल। अगर आपने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का लॉट लेके ट्रेड किया होगा तो आपका नाइन डॉलर का प्रॉफिट हुआ होगा एक हंड्रेड डॉलर अमाउंट के ऊपर। लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम लोगों के हंड्रेड, पाँच सौ, हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार डॉलर के भी अकाउंट है, लेकिन आपने तब भी किसी ने तीन सौ निकाला होगा, किसी ने लॉस, कोई लॉस में चल रहा होगा। तो आज जो यहाँ पे एक न्यूज़ थी मार्केट में, क्योंकि मंथ एंड होने वाला था, आप लोगों को एक चीज़ का आइडिया हो गया होगा कि देखो, मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि आप Trading से प्रॉफिट निकाल सकते हो एक दिन दो दिन अपने लक के ऊपर। आप ट्रेड लगाओगे बाई या सेल, मार्केट तो चलेगी एक ना एक साइड, तो हो सकता है आपने बाई लगा दिया, मार्केट बाई में ऑलरेडी जा रही हो, तो आप, आप बोलोगे मैं तो ट्रेडर बन गया, लेकिन ऐसा होता नहीं है, ठीक है। आप एक बार निकाल सकते हो, दो बार निकाल सकते हो, लेकिन आज जो यहाँ पे लोगों का लॉस हुआ वो मैं लिख के देता हूँ कि जिन लोगों को Trading नहीं आती या जिनको पता ही नहीं Trading में बेसिक रूल्स क्या होते हैं, क्या क्या आपको Trading में ध्यान रखना होता है, चाहे वो आपका लॉट साइज हो या आपका फिर स्टॉप लॉस हो, टारगेट पॉइंट हो, कब ट्रेड करना है कब नहीं करना है। बहुत से लोगों के अकाउंट खाली हो गए होंगे और बहुत से लोग इस टाइम ने यहाँ पे लोगों ने सेल किया होगा, वो अभी यहाँ पे 2000 का अकाउंट लॉस करके बैठे होंगे एंड अब, अब ये बोल रहे होंगे कि मार्केट नीचे आएगी, कब आएगी कब आएगी, तो अब यही वो यहाँ अब वो ट्रेड भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी इतना बड़ा लॉट ले लिया होगा। अगर आप एक सेफ लॉट भी लेते, आपने ऐसा यूज़ नहीं किया होता मान लो, तब भी यहाँ, यहाँ से सिर्फ 200 पिप मार्केट ऊपर गई है, 200 पिप। अगर आपने एक छोटा लॉट लिया होता, क्योंकि न्यूज़ थी तो न्यूज़ में आपको अगर आपको एक नॉर्मल ट्रेड मान लो आपका हज़ार डॉलर का अकाउंट है, तो उस पर हम मान के चलते हैं कि आपको जो 0.10 लॉट बनता है सेफ लॉट एक नॉर्मल Trading के अंदर जहाँ पे मार्केट नॉर्मल होगी। बट अगर एक न्यूज़ है तो उसमें मैं, मैं खुद बोलता हूँ कि मैं खुद उसमें ट्रेड करता हूँ, लेकिन अगर आपका 0.10 लॉट बनता है तो आपने न्यूज़ में 0.3 ही लेना है, मतलब उसका थर्ड पर्सन, उसका थ-, तीसरा हिस्सा आपको लेना है, 0.3 या 0.4 या 0.1 ले लो, कोई एक्चुअल तो ट्रेड करना ही नहीं है न्यूज़ में भाई। बट अगर आपको लग रहा है कि चलो ठीक है आपने थोड़ा बहुत स्टडी किया है कि क्या होने वाला है, आप थोड़ा बहुत न्यूज़ वगैरह पढ़ रहे हो, फॉरेक्स फैक्ट्री पे जाके यूट्यूब पे देखते कौन सी कंट्री में क्या होने वाला है, यूएस में, अ, डॉलर गिरने वाला है, उठने वाला है, तो ठीक है, तब भी आप श्योर नहीं हो कि क्या बोले जाएगा वहाँ पे न्यूज़ में, क्योंकि ये इंस्टेंट रहता है, आपको मौका नहीं मिलता ट्रेड काटने का ना लेने का। यहाँ पे आप देख सकते हो एकदम से मार्केट 200 पे ऊपर गई। अब यहाँ पे बहुत से लोगों ने सेल किया होगा, तो आप बोल रहे हो कि लोग यहाँ पे वापस आएगा यहाँ पे, भाई देखो ऐसा नहीं होने वाला है। आप जाके एनालिस्ट वाले चेक करें ना, मैंने एनालिस्ट वाली वीडियो डाल दी है कि क्या होने वाला है आगे, कहाँ कहाँ मार्केट जा सकती है, तो डेली एनालिस्ट देखा करो, उसके बाद ही ट्रेड लिया करो। बगा-, बाकी अगर आपको हमारे वीआईपी ग्रुप में ऐड होना है उसके लिए मेरे को मैसेज करो, नीचे ग्रुप की लिंक दी है वहाँ पे ज्वाइन होकर मेरे को कांटेक्ट करो, आपको वीआईपी ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, लेकिन उसका प्रीमियम आपको देना पड़ेगा। स-, साथ में अगर आपको account management and account handling करवाना है उसके लिए भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। टर्म एंड कंडीशन हमने ऑलरेडी यूट्यूब पे डाल के रखी हुई है। तो ऑलमोस्ट हमारे 26 डे कंप्लीट हो चुके हैं, सिर्फ 4 डे बचे हैं यहाँ पे, कल मार्केट हमारी क्लोज हो जाएगी। तो नेक्स्ट वीक हमारा ये टारगेट जो कंप्लीट होगा, उसके बाद हम कैलकुलेट करेंगे at the end of month हमने कितने पिप का प्रॉफिट किया, एंड फिर हम कैलकुलेट करने वाले हैं कि अगर एक मंथ हम एक छोटे अकाउंट के ऊपर एक सेफ Trading करेंगे तो कितना कितना प्रॉफिट हम निकाल सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, थैंक यू.